हलो प्रेंट आप से भी के स्वागत है अपना सिवा किंद्रे सेसी चैनल में आप सब कैसे हैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आज हम बताने लिए कि आधार काड की नया बना सकते हैं बच्चे का हो बड़े लोगों का है अधार काड अप्डेट कर सकत हैं जिसमें उसका बायोमेट्रिक हो गया थम हो गया फोटो हो गया मोबाइल नमर जेंडरेट कर सकते हैं यह सभी चीज वर्ग कर सकते हैं क्योंकि अधार कार्ड को फ्रेंचैसी लेकर बहुत ही अभी फ्रोड हो रहा है आप सब लोगों ने देखा होगा फेस्बुक में वहा ज्ञमेले में आपको नहीं जाना है क्योंकि आप सभी लोग को यह पता नहीं है कि अधार कार्ड की पेंचैसी अधार कार्ड की आइड़ी आपको UTI जो pen card बनाता है अभी चालू कर दिया है कि आप UTI से भी अधार card अधार कार्ट की ID हमें वहां से भी ले सकते हैं और आपको CSC प्रोवैड करती है और आपका bank favorite, bank में भी हमें अधार कार्ट हमें बनता है तो ये तीन जगें अभी हने ज्यादा चल रहा है और भी हने company है जो हने अधारकाट बनाने की हने company है लेकिन यह तीन है ज्यादा चल रहा है तो आज हम बताने वाले हैं कि UTI से किस प्रकासे हम लोग हने अधारकाट की franchise ले सकते हैं और next वीडियो में आपको यह भी बताए जाएगे कि CAC से भी ह जानकारी है जल्दी है देंगे हमारे चैनल में नए महमान होंगे चैनल को करेंजीगा subscribe क्योंकि इन्हीं तरह की information हम लोग के चैनल में वीडियो आते रहते हैं जैसे कि हम लोग अपने computer screen में जाते हैं वहां पर देखते हैं कि हम लोग हने अधारकाट की वहां पर service लेके क् फिस होगे रहा आपको कुछ हने यहां पर देने की जरूरत नहीं है आप हने इस किसी परकार की fraud में ना जाईएगा क्योंकि आपको अधारकाट की service कोई भी नहीं दे सकता है बस आपको तीन ही चार company ऐसे हैं जो आपको अधारकाट की franchise दे सकते हैं अधारकाट की ID दे सकते हैं तो चल लिए हम लोग अपने computer screen में जाते हैं और पूरी scheme या पूरी जानकारी उसमें जांकते हैं तो जैसे कि friend मैं अपने computer screen में आ चुका हूं computer screen में आने के बाद आप अपने google browser में आ जाना है google browser में यहां पे आने के बाद आपको यहां पे type कर देना होगा UTI service यहां प अधार कार्ड service को लेके बहुत fraud हो रहा है इसलिए आप गलत side में ना जायेगा उसके लिए मैं इस video के description box में link दे दिया हूं उस link को जैसे क्रीक करेंगे आप इस official website में आ जायेगा यहां पे यहां पे आने के बाद आपको यह पता है कि यह UTI service हने pen card service यह दे रही है अभी और बट अब चालू कर दिया है कि यह अधार कार्ड हने service भी यह देना चालू कर दिया है अधार कार्ड service यह दे रही है तो उनमें हम लोग को क्या क्या वो यहां पे काम मिलने वाला है अधार कार्ड बनाने से लेकर update करने तक और यहां पे क्या क्या सर्विस मिलने वाले व पर लिए आपको किलिक कर देना है यहां पर जैसे क्लिक करेंगे आप यूटी याई के जो है अधार के यहां के सर्विस जो जो दिये गया हुए सभी चीज में आप यहां पर आने के बाद देख सकते हैं यहां पर दिया हुआ है सर्विस अब लेबल एंड फीस तो अधार सकते हैं आपको पाच परकार के यहां पे service मिलने वाला है और सभी अधार काड जितने भी लोग बनाते हैं उन लोगों को भी इतना ही service मिलता है इसमें सभी service उपलगद है ठीक तो सबसे पहले आपका आता है कि अधार कार्ड बनाने के लिए जो है अधार कार्ड इन्वर्जमेंट आईडी छोटे लोगों का और बड़े लोगों का इसमें बनेगा अधार कार्ड और अधार कार्ड बनाने लेके आपको कोई चार्जेस नहीं पड़ती है फिरी है और अधार कार्ड बनाने में ठीक अब यहाँ पे आता है Biometric Update करने में and हने Demography Update करने के लिए भी आपको कोई Charges देनी की आउसकता नहीं है, अब यहाँ पे आता है कि Full Biometric and Without हने Demography Update करने के लिए आपको यहाँ पे 100 रुपे का Charge हने देना पड़ेगा and आपका Only Demography Update कराना चाहेंगे आप तो आपको 50 रुपे का Charge यहाँ पे देना पड़ेगा and आपका यहाँ अधार का Download कराना चाहेंगे वे भी Color में A4 Seat में तो आपको यहाँ पे 30 रुपे का Charge देना पड़ेगा ठीक है, तो इतना हने आपको Service मिलते हैं, यह Service हने सभी Service हैं जिसमें आपको हने अपना Mobile Number, Photo जो Change कराना चाहते हैं, वे Change करा सकते हैं इसमें जैसे कि आप Full Biometric लिखा है and Without Demography, इसमें ही होता है Mobile Number, Biometric Change होता है, Photo इसमें ही Change होता है तो यह सभी Service आपको मिलने वाले हैं इस Service को लेने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा और कहां कहां यह Service मिलती है वे सभी जानकारी हम लोग बता देंगे इसी वीडियो में तो वीडियो में जूड़े रहिएगा तो यहां पर देख सकते हैं, अब यहां पर लिखा है अधार Service, अधार Service यहां पर लिखा है कि मैं इस समय आपके सेंटर में जाऊंगा उस समय आते हैं, तो आप हने वहां पर उसका सही समय में हने अपडेट कर सकते हैं और इसको बुक करके नहीं आते हैं तो आप वहां पर हने ज्यादा समय लग जकता है भीड रहता है तो अपोट्मेंट बूक रहते हैं तो सही समय में वे अपना हने अधारकार ओपडेट करा सकता है अब यहाँ पर मैं तो हने आपको सर्विस एंड ओब लेवल फीस के यहाँ पर जानकारी मिलेंगे अधार आल इंडिया कस्टामर केर सेंटर तो यह सेंटर कितना बजे खुला रहता है कब-कब खुला रहता है वे सारी जानकारी यहाँ पर दिया गया है तो देख सकते हैं Monday to Friday आपका 9.30-9.00 बजे सुबर and 2 हने 5.00 बजे साम तक यह खुला रखता है वहुत यहाँ पे ज्यादा समय दिया गया है बैंक का जो समय रहता है उसमें हने 9.10 बजे चालू होके आपका 3.00 बजे तक रहता है उसके बाद बंद हो जाता है अधार सेंटर बैंक वाला और आपका सटर डे को भी पड़ता है उसका 9.30 बजे चालू होता है और half time आपका 3.00 बजे बंद हो जाता है अब यहाँ पे आते हैं हम लोग की हने इसका जो सेंटर ब्रांथ जो है कहां पड़ता है कहां कहां है कहां कहां दिया हुआ है वो सभी जान करें तो देख सकते हैं find and near recent center तो यहां पे click करेंगे यहां पे जैसे ही click करेंगे यहां पे दिया गया है आपका चेन्डाइ दिया है दुरगापूर दिया गया है इंदोर जहपूर कोलकता तो ए सब में ही आपका हने UTI अधा हने ID यहां से UTI अधार center ले सकते हैं तो जैसे कि मैं एक हने यहां पे location को हने set करके दिखाता हूँ तो हम लोग को kya करना पड़ेगा तो जैसे कि मैं यहां जैपूर को select कर लेता हूँ जैपूर को जैसे ही select करूँगा उसका center का हने address यहां पे आ चुका है यहां पे देख स चाहता हूं और जानकारी को ये जानकारी के बाद उसके काविखिये गोदो से लिनी है उसका जो चारियेस आपको फुद से लगाना है यहीं है आपको पूरा जानकारी इंफुरमेशन दिया जाएगा इस एड्रेस में जाके ही आप बात कर सकते हैं तो इस आइछह सकते हैं और जोगों को अटार से किस प Run का से लेते हैं उनके भारे में भी बहुत लोग का कमेंट आया है तो जल्द भी उसका ही वीडियो बनाएंगे तो दमदार टोफिक के साथ हम लोग ने स्ट वीडियो में फिर से आने वाले हैं हमारे चैनल पे आप निव महान होंगे तो चैनल को कर लिजेगा सब्सक्राइब और बिल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे थाइंकू फ्रेंड वंदे मातरम जहें